जय माई की साधकों, होली का समय अत्यंत निकट है और होली का समय एक साधक के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण अवसर होता है, जिसको कोई भी साधक व्यर्थ नहीं जाने देना चाहता, क्योंकि होली और दीपावली में हमें मंत्रों की, तंत्रों की सिद्धियां मिल जाती हैं। यह वातावरण और यह मुहूर्त वायुमंडल में, हमारे नक्षत्र में ऐसा समीकरण उत्पन्न करता है जिसमें कुछ वायवीय और पराशक्तियां अत्यधिक एक्टिव हो जाती हैं। साधकों, होली के समय में आप लोगों को जन कल्याणार्थ आज हम बहुत ही बड़े रहस्य की बात बताने जा रहे हैं। साबर मंत्र इसी वर्तमानी कलयुग में अत्यंत प्रभावी हैं, सरल हैं और शीघ्र लाभप्रद और सिद्धप्रद होते हैं। साबर मंत्रों में कोई अर्थ हो या न हो, लेकिन एक ऐसी ऊर्जा जरूर होती है जिसको हमने जब जब परीक्षण किया है पूर्णतया खरा पाया है, इसमें किसी प्रकार का कोई शक नहीं। मित्रों, साबर मंत्रों में बहुत से लोग सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, परंतु क्या आप जानते हैं कि साबर मंत्रों में सिद्धि प्राप्त करने के पहले हमें साबर गुरु मंत्र सिद्ध करना बहुत आवश्यक होता है, जिसे मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा, लिखकर भी दूंगा। आप लोग होली की रात्रि में विधिपूर्वक बैठ करके और इस मंत्र को कंठस्थ कर लें, याद कर लें, जप लें, यह सिद्ध हो जाएगा। इसे सिद्ध कर लेने के बाद आप कोई भी साबर मंत्र सिद्ध करेंगे, मंत्र यदि शुद्ध है, सही है, तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिल जाया करेगी, आप कभी फेल नहीं होंगे। <clears throat> साबर मंत्र में गुरु मंत्र का ये अत्यधिक महत्व है। गुरु मंत्र सिद्ध कर लेने के बाद आप सभी साबर मंत्रों में आसानी से सिद्धि प्राप्त कर लेंगे और उसी दिन, होली के दिन ही चाहें तो आप अन्य मंत्र हम किसी अन्य वीडियो में बताने वाले हैं, जिन्हें आप सिद्ध करके पूर्णतया प्रमाणिक रूप से इन, इनका प्रमाण प्रस्तुत कर सकते हैं, देख सकते हैं। साबर मंत्रों का साधना विधान अत्यंत सरल होता है। अनमिल आखर अर्थ न जापू, प्रकट प्रभाव महेश प्रतापू। होली के रात्र में आपको शुद्ध चित्त होकर के दीपक जला करके अपने आराध्य का पूजन करके धूप दीप अगरबत्ती पंचोपचार से पूजन कर करके आपको आसन लगा करके बैठ जाना है और इस बताए गए मंत्र को आपको कम से कम 108 बार अवश्य इसे उच्चारण करना है सरलता से, आसानी से, यह मानकर कि इसी पा, इसी 108 बार में यह हमें कंठस्थ हो जाए, याद हो जाए। यहाँ पर सिद्धि से मूल तात्पर्य हमारा यही है कि मंत्र आपको पूर्णतः याद हो जाना चाहिए। सिद्धि प्राप्त होने के बाद आपको लिखा हुआ मंत्र पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। भले आपको एक माला की बजाय चार, पाँच, दस माला तक जपना पड़ जाए तो आप जप सकते हैं, इसमें कोई संख्या का महत्व नहीं है। महत्व है कि उसी मुहूर्त में आपको उस मंत्र को पूर्णतः याद कर लेना है, दोबारा आपको देखने की जरूरत ना पड़े। बस यही इसका महत्वपूर्ण साबर मंत्रों का पॉइंट है कि शुभ मुहूर्त शुभ समय में इन्हें विधिवत कंठस्थ कर लिया जाए। यह दूसरे दिन से, उसी दिन से, तत्क्षण से कार्य करने में सक्षम हैं और अपना प्रमाण प्रस्तुत करने में पूर्णतया सक्षम हैं। यह प्रायोगिक तथ्य है, इसमें कोई शक नहीं। मित्रों, मंत्र है गुरु शठ गुरु शठ गुरु हैं वीर, गुरु साहेब सुमरो बड़ी भांत, सिंगी टोरो बन कहो मन नाऊ करतार, सकल गुरुन की हर भजे घट्टा पगर उठ जाग, दुहाई लोना चमारिन की, शब्द सांचा पिंड कांचा, फुरो मंत्र ईश्वरो वाचा। यह मंत्र शाबर मंत्रों का सिरमौर गुरु मंत्र है, <clears throat> जिसे सिद्ध कर लेने के बाद आपको शाबर मंत्रों में आसानी से सिद्धियां प्राप्त हो जाएंगी। फिर आप जल बांधने के, पानी बांधने के, आग बांधने के और आधे सिर का दर्द, माइग्रेन की वीडियो बनाने वाले हैं, उसको मंत्र द्वारा ठीक करने के, ये सारे प्रयोग आप आसानी से कर सकते हैं, जिन्हें आपको आसानी से सिद्ध करके पढ़ करके फूंक मारना है और आप रिजल्ट स्वयं देखिए। मित्रों, ये कभी भी फेल नहीं है। ये साइंस है हमारा प्राचीन, जो ध्वनि विज्ञान और ऊर्जा वाइब्रेशन के अनुसार कार्य करता है, ऊर्जा पर कार्य करता है। परंतु मित्रों, इसे आज प्रामाणिक रूप से प्रस्तुत करने की आवश्यकता है, क्योंकि हमारा समाज भ्रमित है, कारण कि उसमें सही व्यक्ति इन चीज़ों को प्रस्तुत नहीं कर पा रहे हैं और गलत व्यक्ति भ्रमात्मक ज्ञान फैला करके इन विद्याओं को बदनाम करने में लगे हैं। मैं चाहता हूं कि कुछ नौजवान नए लोग भी इन विद्याओं की तरफ आकर्षित हों, जिससे इनका उद्धार हो सके और यह पुनः अपना गौरवशाली कल्याणकारी स्वरूप प्राप्त कर सकें। धन्यवाद मित्रों।